तो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, या फिर अगर मैं आपसे कहूं कि पाँच पैसे का सिर्फ एक सिक्का जिसका कीमत आपको मिल सकता है आज की डेट में लगभग पच्चीस से तीस हज़ार रुपये, तो क्या आप मानेंगे? शायद नहीं मानेंगे। आप सोचेंगे एक पिद्दी सा सिक्का है, पाँच पैसे का, एल्यूमिनियम का बना हुआ, आज की डेट में चलता भी नहीं है मार्केट में, इससे कुछ भी नहीं मिलता है, उसका कीमत कैसे पच्चीस से तीस हज़ार हो सकता है? लेकिन दोस्तों हो सकता है और ये सच है। पूरा जानने के लिए आप वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए। साइड स्क्रीन में ये जो वीडियो है, एक रुपए के राजीव गांधी वाला जो सिक्का है बहुत कीमती है, आप देख रहे हैं थंबनेल। और इस सिक्के में एक म्यूल सिक्का आता है, मतलब एक रुपए के राजीव गांधी वाला सिक्के में एक म्यूल सिक्का आता है। कैसे आप पहचानेंगे, कैसे जानेंगे कीमती सिक्का जो राजीव गांधी वाला वो कौन सा है, जानने के लिए अगर इस वीडियो का नोटिफिकेशन अभी भी आप तक नहीं पहुंचा है कोई बात नहीं, आज की इस वीडियो के कमेंट बॉक्स ओपन कीजिए। सबसे पहले इस वीडियो का जो लिंक है वो ब्लू कलर में आपको देखने को मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप ये इंपॉर्टेंट वीडियो एक बार कम से कम ज़रूर देखिए। आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल Numispage. तो पाँच पैसे का जो कॉमेमोरेटिव सिक्का है वो हमारे भारत में चार अलग अलग ईयर में इशू किया गया था, अलग अलग मिंट से। पहला जो सिक्का है वो है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स का, और वो सिक्का कैसा दिखता है मैं आपको दिखाता हूं। तो वो जो सिक्का है वो आपको कुछ ऐसा दिखेगा और इस सिक्के का जो थीम है वो है food and work for all. मैं अगर जूम करूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक तो पैसा छोटा है, उसके ऊपर ये जो वर्ड है अक्षर है ये और भी छोटा है। तो यहाँ पर देखिए food and work for all. ये जो मेरे कलेक्शन का सिक्का है सारे ही यू एन सी का सिक्का है। यहाँ पर जो मिंट ईयर है वो भी आप देख सकते हैं, तो देखिए नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में है। और ये सिक्का भारत के तीन अलग अलग मिंट से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। मेरे हाथ में ये जो सिक्का है ये है कलकत्ता मिंट का सिक्का या फिर कोलकाता मिंट का सिक्का। और भी अगर मैं जूम करूंगा देखिए कोई भी मिंट मार्क नहीं है। अब जो दूसरा सिक्का आता है और इस सिक्के का जो ओवर साइड है, ओवर साइड भी मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए इस सिक्के का जो ओवर साइड देखिए एकदम टॉप कंडीशन का है, जेम यू एन सी कंडीशन में मेरे कलेक्शन में है। तो ओवर साइड आपने देखा। इसके बाद जो सिक्का आया था वो था सेव फॉर डेवलपमेंट, और ये सारे ही सिक्के फाउ सीरीज के सिक्के हैं, ये आप देख सकते हैं। देखिए सेव फॉर डेवलपमेंट, यहाँ पर अगर मैं जूम करूंगा तो आप देखिए Save for development nineteen seventy seven, पहला सिक्का था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स, ये देखिए नाइनटीन सेवेंटी सेवन, ये भी तीन अलग अलग मिंट से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद। ये देखिए मेरे हाथ में जो है वो है बॉम्बे मिंट का सिक्का। ये यहाँ पर देखिए आप डायमंड मिंट का मिंट मार्क। इस सिक्के का जो ओवर साइड है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले मैं चारों सिक्के आपको दिखा दूँ, उसके बाद जो कीमती वाला सिक्का है पच्चीस तीस हज़ार रुपये वाला वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ऐसे ही पाँच रुपये में, ऐसे ही पाँच पैसे में है। अब दोस्तों ये हो गया सेव फॉर डेवलपमेंट। इसके बाद जो सिक्का आता है food and shelter for all, ये देखिए, ये भी देखिए कितने अच्छे कंडीशन का सिक्का है और बहुत चुन चुन के ये मुझे कलेक्शन करना पड़ा था। देखिए food food and shelter for all, और ये जो सिक्का है देखिए नाइनटीन सेवेंटी एट का सिक्का, बहुत छोटे अक्षर में देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइनटीन सेवेंटी एट। और मिंट मार्क देखिए इस सिक्के का एकदम नीचे, ये है बॉम्बे मिंट का सिक्का। तीन अलग अलग मिंट, ये भी बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद। और ये जो सिक्का है इसका जो ओवर साइड ये भी आप देखिए कुछ ऐसा दिखता है। इसके बाद जो सिक्का आता है वो है हैप्पी चाइल्ड नेशन प्राइड, ये भी फाउ सीरीज का सिक्का है और ये है नाइनटीन सेवेंटी नाइन का सिक्का। तो पहले नाइनटीन सेवेंटी सिक्स हो गया, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में सेव फॉर डेवलपमेंट, उसके बाद जो आया food and shelter for all nineteen seventy eight, ये है नाइनटीन सेवेंटी नाइन। और इसका जो मिंट ईयर है ये देखिए यहाँ पर है, मतलब कितना भी मैं जूम करूँ देखिए यहाँ पर है इस सिक्के का जो आपका मिंट ईयर, देखिए नाइनटीन सेवेंटी नाइन। और ये भी तीन अलग अलग मिंट, बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद। और ये है कलकत्ता मिंट का सिक्का जो मेरे हाथ में आप अभी देख रहे हैं। और इस सिक्के का जो ओवर साइड है ये यहाँ पर आप देखिए देख सकते हैं। आइए अब बात करते हैं पच्चीस तीस हजार रुपये वाला सिक्का कौन सा है। अब आपने जो चार सिक्के देखे हैं पाँच पैसे के, उसमें से मैंने लिया है दो सिक्का। एक जो सिक्का है वो आप देखिए ये है जो वो है हैप्पी चाइल्ड नेशन प्राइड वाला सिक्का, ये एक, और दूसरा देखिए जो है food and shelter for all, ये दोनों सिक्का मैंने लिया है पाँच पैसे का, दोनों ही जेम यूएनसी कंडीशन में है। आप दोस्तों जो मैं बताने जा रहा हूं वो आप ध्यान से सुनिए। देखिए ये जो सिक्का आया था ये आया था नाइनटीन सेवेंटी नाइन में, यहाँ पर जो मिंट ईयर आप देख रहे हैं। और ये जो सिक्का आया था ये आया था नाइनटीन सेवेंटी एट में, ये है food and shelter for all वाला। अब दोनों सिक्के के ओवर साइड जो दोस्तों बात है वो ओवर साइड में है। दोनों सिक्के के जो ओवर साइड के फाइव है जो डिनोमिनेशन है, दोनों डिनोमिनेशन को आप ध्यान से देखिए।
एक सिक्के में जो डिनोमिनेशन है पाँच, देखिए बिग साइज में है। जो दूसरा सिक्का है उसमें जो डिनोमिनेशन है जो है फाइव, वो देखिए छोटा है। ये जो है ये देखिए बिग साइज में है जो पाँच लिखा हुआ है, और इस सिक्के में जो पाँच है वो देखिए छोटे अक्षर में है, छोटे साइज में है। अब छोटा वाला कौन सा है, देखिए हैप्पी चाइल्ड नेशन प्राइड वाला सिक्का जो नाइनटीन सेवेंटी नाइन में आया था। और ये बिग साइज वाला जो पाँच है ये कौन सा है, ये देखिए food and shelter for all वाला सिक्का जो नाइनटीन सेवेंटी एट में आया था। अब जो हुआ है ध्यान से देखिए, ये जो बिग साइज वाला जो ओवर्स है वो दोस्तों ये जो छोटा ओवर्स है, मतलब पाँच के ये जो छोटा है ये आया है, ये ओवर साइड आया है इस सिक्के में, समझ रहे हैं आप। ये जो छोटा पाँच वाला आप देख रहे हैं, हैप्पी चाइल्ड नेशन प्राइड वाला जो आप देख रहे हैं, इस सिक्के का जो ओवर साइड है जिसमें पाँच छोटा है, ये ओवर साइड आया है इस सिक्के में, मतलब फूड एंड शेल्टर वाला जो पाँच पैसा है इस सिक्के के ओवर साइड में। नॉर्मल क्या है इस सिक्के में, ये जो पाँच पैसा है नॉर्मल है बिग साइज में, लेकिन जब ये ओवर्स आता है तो कुछ ऐसा बनता है, ध्यान से देखिए। तो ये हो गया छोटा ओवर्स इस सिक्के में। कौन से सिक्के में? Food and shelter for all वाले सिक्के में। लेकिन एक्चुअल में होना चाहिए था जो नॉर्मल है वो है बिग होगा, लेकिन ये हो गया छोटा, मतलब ये एक म्यूल सिक्का है। पाँच पैसे में ये सबसे म्यूल सिक्का है और इतना ज़्यादा रेयर है, बहुत मैंने ढूंढा है, चाहे वो यू एन सी में हो, चाहे एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में हो, चाहे बहुत ज़्यादा घिसे पीटे कंडीशन में हो। शुरू से जब से मुझे न्यूमिस्मेटिक फील्ड में थोड़ा सा नॉलेज आया है तभी से मैं ढूंढ रहा हूँ, लगभग बीस साल से भी ऊपर हो गया है, अभी तक ये मुझे नहीं मिला है। लेकिन मैंने ये म्यूल सिक्का देखा है कलेक्टर के पास, और एक नहीं दोस्तों तीन चार कलेक्टर के पास मैंने देखा है, लेकिन किसी के पास मैंने यू एन सी कंडीशन में नहीं देखा। अच्छे कंडीशन में देखा है लेकिन यू एन सी में मैंने नहीं देखा। आइए और भी डिटेल में समझते हैं coin बुक से। तो देखिए मैंने लिया है mule coin का बुक और वही सेम बातें हैं। देखिए food and shelter for all nineteen seventy eight M मतलब मुंबई, नॉर्मल इशू, देखिए बिग साइज में फाइव। आप यहां पर देखिए जो बातें, happy child nation pride nineteen seventy nine M मतलब मुंबई, नॉर्मल इशू, ये जो डिनोमिनेशन है ये पांच जो है वो छोटा है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं, मुझे थोड़ा सा, अब यहां पर देखिए आप म्यूल इशू में देखिए, food and shelter for all nineteen seventy eight M mule issue देखिए, बिग साइज में पाँच था, अब देखिए छोटा हो गया है। और यहाँ पर जो डिटेल्स है ये भी आप पढ़ सकते हैं। देखिए डेट नाइनटीन सेवेंटी एट, मिंट है Mumbai, mule die variety mule. Comment आप पढ़िए, देखिए obverse of happy child nation pride coin on the food and shelter for all. तो छोटा है, पिद्दी सा है, आज की डेट में चलता नहीं है, इससे कोई भी सामान आप खरीद नहीं सकते आज की डेट में। फिर भी तीस हज़ार का, पच्चीस से तीस हज़ार यू एन सी कंडीशन में, अच्छे कंडीशन में। अगर नीचे आएगा मतलब एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में लगभग पंद्रह हज़ार सत्रह हज़ार के आसपास, वेरी फाइन कंडीशन में दस बारह हज़ार रुपये के आसपास, फाइन कंडीशन में छः से सात हज़ार रुपये के आसपास मेरे हिसाब से इस coin का प्राइस है। लेकिन एक्चुअल में mule coin का कोई भी फिक्स प्राइस नहीं होता है। कलेक्टर को अगर पसंद आता है तो उनके पास अगर पैसा है, बजट है, तो वो किसी भी कीमत में खरीद सकते हैं। लेकिन ये जो प्राइस मैंने बताया इसमें से बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो सकता है। किसी किसी सिक्के में मैं कहता हूँ थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इस मामले में, इस सिक्के के मामले में बहुत ही ज़्यादा ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि ऐसे म्यूल सिक्के तो मिलते ही नहीं है ना एक्चुअल में। तो प्राइस की अंदाज़ा जो है, आइडिया आप कैसे लगाएंगे। फिर भी मैंने जो जिन जिन कलेक्टर के पास देखा है उनसे जो प्राइस मैंने सुना है उस हिसाब से मैंने ये कहा है। वीडियो अगर पसंद आए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कीजिए इस मेल आईडी पर contact at the rate Numispage dot in. तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।